पुलिस और प्रशासन की लाख कोशिशों के बावजूद भी आर्थिक राजधानी मुंबई में ड्रग्स तस्करी का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। हालांकि narcotics control bureau, Mumbai police और अन्य एजेंसियां समय-समय पर कार्रवाई करती हैं। इसी कड़ी में मुंबई की Dindoshipolice ने एक उनतालीस वर्षीय ड्रग पैडलर को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से बड़े पैमाने पर MDdrugs बरामद हुआ है, जिसकी कीमत 20 लाख रुपए के आसपास बताई जा रही है। दरअसल पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि Goregaon के संतोष नगर इलाके में एक व्यक्ति ड्रग्स बेचने के लिए आने वाला है। वहीं सूचना के आधार पर मौके पर पहुंची पुलिस ने जाल बिछाकर आरोपी का इंतजार करने लगी। इसी बीच Dindoshipolice को ठीक वैसा ही शख्स दिखाई दिया जैसा हुलिया गुप्त सूचना में बताया गया था, जिसके बाद पुलिस ने उसे अपनी हिरासत में ले लिया और जब उसकी तलाशी ली तो उसके पास से बड़ी मात्रा में मादक पदार्थ बरामद हुआ। वहीं पुलिस ने इसकी जांच की तो पता चला कि यह MDdrugs है। पुलिस ने कथित आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और उसे गिरफ्तारी के बाद अदालत में पेश किया, जहां से माननीय न्यायपालिका ने आरोपी को 1 दिसंबर तक पुलिस हिरासत में भेज दिया है। फिलहाल Dindoshipolice इस मामले की जांच कर रही है और पता लगाने की कोशिश कर रही है कि कथित गिरफ्तार आरोपी ड्रग्स कहां से लेकर आया था और Goregaon में किसे बेचने वाला था।
83 ग्राम ऑफ एमडी का जो कार्रवाई हुआ है वो Dindoshipolice स्टेशन ने किया है, जिसमें सीनियर पीआई जीवन खरात, पीआई शिंदे और एपीआई राउत इनके पथक ने ये कार्रवाई की है। जो ये ड्रग्स पकड़ा है उसमें उसकी जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड और उसमें एक आरोपी को अटक किया गया है।
ये ड्रग्स कहाँ सप्लाई?